ये प्रथम वर्ष या बी ए फ़र्स्ट ईयर में यदि आपने home science बोले तो गृह विज्ञान जैसे सब्जेक्ट को ऑनर्स पेपर के रूप में रखा है तो प्यारे बच्चों आज का वीडियो आप सभी के लिए वरदान साबित होने वाला है। आज हम लोग देखने जा रहे हैं home science honours paper one के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वही प्रश्न देखने का काम करेंगे जो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाए। प्यारे बच्चों यहीं से सारे सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। यहाँ पर जो भी बातें होती है हंड्रेड परसेंट गारंटी वाली बातें होती है। यदि आपको मेरी इन बातों पर विश्वास ना हो तो सभी प्यारे प्यारे बच्चों के पास तो क्वेश्चन बैंक होगा ही। क्वेश्चन बैंक को निकालिए और देखिए सारे सवाल आपके एग्जाम में कितने बार पूछे गए हैं, तो ही आपको इन प्रश्नों की अहमियत तथा इम्पोर्टेंसी पता चलेगी। ये सारे सवाल आपके एग्जाम में एक बार नहीं पूछे गए, ना ही दो बार पूछे गए। पिछले दस वर्षों से लगातार ये सारे सवाल आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। ठीक है, अब आपका सवाल आता होगा सर ये पिछले दस वर्षों से सवाल लगातार क्यों पूछे जा रहे हैं? क्योंकि इससे बेहतरीन, इससे सर्वश्रेष्ठ सवाल home science जैसे सब्जेक्ट में है ही नहीं, इसलिए एग्जामिनर के द्वारा इसे बार-बार दोहराने का कार्य किया जा रहा है। ठीक है, इन सभी प्रश्नों का उत्तर, जितने भी प्रश्न आप देख रहे हो इन सभी प्रश्नों का उत्तर home science बोले तो गृह विज्ञान के प्रोफेसर के द्वारा काफ़ी सरल और आसान शब्दों में तैयार किए गए हैं। यदि आप इन प्रश्नों का उत्तर एक नज़र से देख लेते हो, आप मन की गति से याद कर पाओगे और पूरे लाइफ टाइम तक इन प्रश्नों का उत्तर नहीं भूल पाओगे। इसी से प्यारे बच्चों आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि home science बोले तो गृह विज्ञान के प्रोफेसर के द्वारा इन सभी प्रश्नों का उत्तर कितने आसान व सरल शब्दों में तैयार किए गए। मेरे द्वारा दिए गए आंसर को यदि आप एग्जाम हॉल में सेम टू सेम लिख देते हो तो एग्जामिनर यानी कि कॉपी जांचने वाले भी इंप्रेस हो जाते हैं और आपको home science जैसे सब्जेक्ट में फुल में फुल मार्क्स देने का कार्य करते हैं, क्योंकि उन्हें भी आसान शब्दों में ही उत्तर चाहिए होते हैं। दोस्तों इन सभी प्रश्नों का अनुसार यानी कि उत्तर जो है मेरे द्वारा पीडीएफ के रूप में तैयार कर लिया गया है। ठीक है, आंसर के पीडीएफ में प्यारे बच्चों सिर्फ और सिर्फ आपको आंसर ही देखने को मिलेंगे, सिर्फ और सिर्फ आपको आंसर ही देखने को मिलेंगे, ये सारे प्रश्न देखने को नहीं मिलेंगे। तो प्रश्न लिखना आप लोगों के लिए मजबूरी है। जब आप प्रश्न ही ना लिखोगे तो आंसर का पीडीएफ लेके क्या फ़ायदा, ऐसी पढ़ाई करके क्या फ़ायदा। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी क्या करोगे, इन सभी प्रश्नों को अपने कॉपी में लिख लोगे। फिर इसके बाद मैं बताऊंगा कैसे आप कुल मिलाकर एक मिनट में इन सभी प्रश्नों का उत्तर आप पीडीएफ के रूप में प्राप्त कर पाओगे। ठीक है, टारगेट विद शिवम यानी कि मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूं दोस्तों, इसी से सारे सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसमें तनिक भी संदेह की बात नहीं है। बस आप इतना पढ़ लो, बस इतना सा पढ़ लो, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की बिल्कुल भी आवश्यकताएं नहीं है, क्योंकि यही सारे सवाल आपके एग्जाम में इस बार सेम टू सेम छपने वाले हैं। जब आप एग्जाम हॉल में याद यानी कि प्रवेश करोगे तो आप मेरे को दिल से याद करोगे, इसलिए याद करोगे क्योंकि आप जब आपके सामने क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा तो सेम टू सेम आपको लगेगा कि सर ने जो बताया वही सवाल मेरे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो आप पहला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हो, पोषण से आप क्या समझती हो। तो जल्दी से इन प्रश्नों को लिखिए। पोषण से आप क्या समझती हैं, अच्छा पोषण और खराब पोषण में अंतर बतावे, ठीक है। पोषण से यानी कि पोषण के बारे में आपसे पहले पूछा जा रहा है, इसकी परिभाषाएं पूछी जा रही हैं। और अच्छा पोषण यानी कि गुड पोषण और खराब पोषण में आपको यहाँ पर अंतर बताना है, डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। और अथवा में पूछ दिया जाएगा आपसे पोषण का क्या अर्थ है, शरीर में इसके कार्य और इसके महत्व पर प्रकाश डाले, ठीक है। देखो ये दोनों प्रश्न सेम है, ठीक है, ये दोनों प्रश्न सेम है, इनका उत्तर भी सेम होगा, परंतु आपको लग रहा होगा यार ये तो अलग है, ये तो अलग है, अलग कुछ भी नहीं है। यहाँ पर पोषण से आप क्या समझते हैं और पोषण का क्या अर्थ है, दोनों बात सेम ही है। अच्छा पोषण और खराब पोषण में अंतर पूछ रहा है, तो अब प्यारे दोस्तों जब आप बताओगे यहाँ पर शरीर में इसके कार्य क्या हैं, इसके महत्व क्या है, इससे आपको खुद ब खुद सारी जानकारी पता चल जाएगी। तो इन दोनों प्रश्नों का उत्तर सेम है, दोनों प्रश्न सेम है, परंतु इस बार ये प्रश्न पूछे जाएंगे। पता है क्यों? क्योंकि यहाँ पर वीवीआई लिखा हुआ है, बोले तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आपको दोनों प्रश्न लिख लेने हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा आपका व्यवहारिक पोषण विज्ञान का इतिहास संक्षेप में वर्णन करें। व्यवहारिक पोषण विज्ञान का इतिहास संक्षेप में वर्णन करें, अथवा मैं आपसे पूछ दिया जाएगा आहार एवं पोषण के इतिहास के बारे में लिखिए, ठीक है। और प्यारे बच्चों आप लोग जब एग्जाम हॉल में प्रवेश करोगे तो जब आप कॉपी लिखने के लिए बैठोगे तो आपको बहुत ही कम समय दिए जाते हैं, और इस कम समय में, लिमिटेड समय, लिमिटेड समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिखने होते हैं। जितने ज़्यादा पेजेस लिखोगे उतने अच्छे आपको मार्क्स दिए जाएंगे। तो अभी से आप सभी स्पीडली लिखने का प्रयास करो, जितना ज़्यादा फास्ट लिखोगे उतने अच्छे आपको मार्क्स दिए जाएंगे। तो आप फास्ट लिखने का कार्य करो, ठीक है। और एग्जाम भी काफ़ी नज़दीक आ चुकी है आप लोगों की। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, व्यवहारिक पोषण विज्ञान का इतिहास संक्षेप में वर्णन करें, अथवा मैं आपसे पूछा जा रहा है आहार एवं पोषण के इतिहास के बारे में लिखिए। आहार एवं पोषण के इतिहास क्या रहा है इसके बारे में आपको लिखने के लिए कहा जा रहा है, बोले तो वीवीआई, बोले तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसको क्वेश्चन नंबर तीसरा है, कैलोरी की परिभाषा लिखिए, ठीक है। आ, कैलोरी की परिभाषा लिखिए, कैलोरी की, आ, कैलोरी मांग को प्रभावित करने वाले कारकों को समझाए, ठीक है। आ, कैलोरी की परिभाषा यानी कि अर्थ लिखना है आपको। कैलोरी मांग को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, कौन-कौन से तत्व हैं, इसके बारे में यहाँ पर आपको बताना है, एक यानी कि एक्सप्लेनेशन देना है। वीवीआई है बोले तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। जल्दी से आप इन प्रश्नों को अपने प्यारे से कॉपी में लिख लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, आधारित उपापचय क्या है, ठीक है। आधारित उपापचय क्या है, आधारित उपापचय को प्रभावित करने वाले कारकों को समझाए। आपसे प्यारे बच्चों पूछा जा रहा है आधारित उपापचय क्या है, ठीक है। आधारित उपापचय को, को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है, जो कि वीवीआई है, बोले तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपका वसा का वर्गीकरण करें, ठीक है।
वसा का यहाँ पर आपको वर्गीकरण करने के लिए कहा जा रहा है। शरीर के लिए वसा के विभिन्न कार्यों का वर्णन करें। शरीर के लिए वसा क्या का क्या इंपोर्टेंसी है, कौन से कार्य हैं, इसके बारे में आपको बताना है। अथवा वसा की संरचना, स्रोत, चपा, चयापचय एवं उपयोगिता का वर्णन करें, ठीक है। वसा की संरचना कैसे होती है अथवा में पूछा जा रहा है इस वसा को हम लोग कैसे पा सकते हैं, उनके कौन से स्रोत हैं, चया, इसके बाद चयापचय एवं उपयोगिता क्या है वसा की हमारे शरीर में, इसके बारे में पूछा जा रहा है। तो देखो आपको खुद अनुभव होता होगा कि सर जितने भी प्रश्न बता रहे हैं ये वाकई में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ऐसा अनुभूति होती होगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है प्यारे बच्चों, प्रोटीन के संगठन, प्रोटीन के संगठन, वर्गीकरण एवं कार्यों का वर्णन करें। वीवीआई है बोले तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्रोटीन के संगठन, वर्गीकरण एवं कौन कौन से कार्य हैं इसके बारे में आपको बताना होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है प्यारे बच्चों, प्रोटीन का वर्गीकरण करें, ठीक है, प्रोटीन का वर्गीकरण करें। और प्रोटीन के कमी, जैसे मान के चलो कि हमारे शरीर में प्रोटीन की कमी हो जाती है तो हमारे शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है और प्रोटीन का पाचन कैसे होता है, ठीक है, हम लोग प्रोटीन को पचाते कैसे हैं इसके बारे में यहाँ पर बताना होता है। तो जो कि वीवीआई है बोले तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और फास्टली लिखो, ठीक है। उम्मीद है कि जितने भी व्यूवर्स अभी इस वीडियो को देख रहे हैं सारे के सारे गर्ल्स होंगे, क्योंकि गर्ल्स home science काफ़ी ज़्यादा रखती हैं। तो मैं आप लोगों के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। आप मेरे द्वारा दिए गए क्वेश्चन को सेम टू सेम अच्छे ढंग से पढ़ लेते हो और मेरे द्वारा दिए गए उत्तर को पीडीएफ भी प्राप्त कर लेते हो, तो आप home science जैसे सब्जेक्ट में फुल मार्क्स प्रदान करके आओगे, ठीक है, प्राप्त करके आओगे, ये मैं एक गारंटी ले रहा हूँ, ठीक है। खनिज लवण क्या है प्यारे बच्चों, और इनके बारे में आपको बताना है। खनिज लवण का अर्थ क्या है इसके बारे में बताना है, इनका वर्गीकरण करें, ठीक है। इनके कार्य एवं महत्व को बतावे, खनिज लवण का कौन से कार्य हैं, क्या महत्व है, इसके बारे में आपको बताना होता है। अथवा मैं आपसे पूछ दिया जाता है जैव परिक्रम में खनिज की मौजूदगी का वर्णन करें, ठीक है। जैव प्रक्रम में खनिज की मौजूदगी का आपको वर्णन करना है। जैसे जैव प्रक्रम में जो खनिज की मौजूदगी होती है इसके क्या महत्व होते हैं, जैव प्रक्रम में इसके कौन कौन से कार्य होते हैं, इसके बारे में आपको बताना होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है प्यारे बच्चों, लौह लवण की प्राप्ति के साधन, लौह लवण की प्राप्ति के साधन, कार्य तथा कमी से होने वाले लक्षणों का वर्णन करें, ठीक है। लौह लवण की प्राप्ति हम लोग कैसे कर सकते हैं और लौह लवण का कार्य क्या होता है और इनके कमी से कौन-कौन से लक्षण देखने को मिलते हैं, इसके बारे में आपको लिखना होता है। जब मेरे द्वारा दिए गए आंसर को सेम टू सेम अच्छे ढंग से आप पढ़ लोगे तो छोटा मोटा डॉक्टर आप ही बन जाओगे। आप कहीं दस लाइन बोल सकते हो, यार इसकी कमी से ये बीमारी होती है, इसके ये सब लक्षण होते हैं, ये सब जानकारी आप बोल पाओगे, ठीक है। तो आपको उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को इन सभी प्रश्नों का उत्तर अवश्य पढ़ना चाहिए, इन सभी प्रश्नों को अपने कॉपी में लिख लेना चाहिए। क्वेश्चन नंबर टेन है प्यारे बच्चों, कार्बोहाइड्रेट की संरचना, कार्बोहाइड्रेट की संरचना कैसे होती है इसके बारे में बताना है आपको। चयापचय स्रोत एवं कार्यों का वर्णन करें, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट की संरचना कैसे होती है, इनके स्रोत कौन कौन से हैं और कार्बोहाइड्रेट कौन से कार्य करने के लिए आप उत्तरदायी हैं, जो कि वीवीआई है, बोले तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। श्वेत सार के संगठन, कार्यों एवं प्राप्ति के स्रोतों के बारे में लिखो। विटामिन क्या है? प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आपसे विटामिन विटामिन का नाम आप लोगों ने सुना होगा। देखो, विटामिन ए, बी, सी, ये जानने से पहले आपको ये जानना चाहिए विटामिन क्या है। विटामिन के वर्गीकरण का वर्णन करें। विटामिन के अभाव से कौन-कौन से रोग होते हैं, ये जानना अति आवश्यक है। काफी प्यारा सा प्रश्न है ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, विटामिन डी, बी एवं सी के स्रोत, कार्य एवं अभावानित, अभावजनित रोगों का वर्णन करें, ठीक है। सबसे पहले आपको विटामिन डी के स्रोत बताने हैं, इनके कार्य बताने हैं, इसके अभाव से कौन-कौन से रोग होते हैं इसके बारे में लिखना है। इसके बाद विटामिन बी के बारे में सारी जानकारी लिखना है, विटामिन सी के बारे में लिखना है, ठीक है। अथवा मैं आपसे पूछा जा रहा है विटामिन बी समूह के प्रत्येक सदस्य के कार्यों का वर्णन करें। विटामिन बी ग्रुप के जितने भी मेंबर्स हैं उनके कौन-कौन से कार्य होते हैं इसके बारे में आपको बताना होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपका प्यारे बच्चों, विटामिन क्या है, विटामिन के वर्गीकरण का वर्णन करें, ठीक है। अब आपको लग रहा होगा सर ये क्वेश्चन तो रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पर वीवीआई भी तो लग चुका है ना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, विटामिन क्या है, विटामिन के वर्गीकरण का वर्णन करें। अथवा मैं आपसे पूछा जा सकता है कि वसा में घुलनशील विटामिनों के नाम स्रोत, ऐसे कौन से विटामिन हैं जो कि वसा में घुलनशील है, यानी कि वसा से मिले जुले हुए हैं, वसा से गठबंधन किए हुए हैं, और उस विटामिन का स्रोत क्या है, उनके कार्य क्या है, उसके महत्व क्या है, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। अब पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आयोडीन की विशेषता बताएँ, आयोडीन के कौन-कौन से स्रोत होते हैं, ठीक है, आयोडीन को हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं, आयोडीन के कौन-कौन से कार्य हैं, और आयोडीन की कमी हो जाए तो आ, क्या हो सकता है, ये बताना होता है। इसके बाद प्यारे दोस्तों दैनिक मात्रा का वर्णन करें, हमको प्रतिदिन कितनी मात्रा में आयोडीन का सेवन करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारत में आहार में कौन-कौन से मुख्य खाद्यान्नों का उपयोग किया जाता है, ठीक है। हमारे भारत में हम लोग खाने में मुख्य रूप से किन आ, किन खाद्यान्नों का उपयोग करते हैं, ठीक है, इसके बारे में बताना। अथवा में पूछा जा रहा है कुछ महत्वपूर्ण खाद्यान्नों की संरचना एवं पोषण मूल्य का वर्णन करें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपका, आहार की भूमिका परिभाषा दे, ठीक है, आहार की परिभाषा दे, आहार की परिभाषा इसके तत्वों की विवेचना करे, ठीक है, जो कि वीवीआई है, बोले तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अथवा में पूछा जा रहा आहार एवं पोषण में अंतर बतावे, आपको आहार और पोषण के बीच डिफ्रेंशिएट करनी है उदाहरण के साथ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है आपका, आहार खाद्य पदार्थों का वर्गीकरण करें, ठीक है, आहार यानी कि खाद्य पदार्थों का वर्गीकरण करने के लिए कहा गया है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, पेय पदार्थ क्या है, पेय पदार्थ क्या है और आहार में इसके महत्व को समझाए। पेय पदार्थ के बारे में तो पूछा जा रहा है और आहार जो हम लोग ग्रहण करते हैं इसमें पेय पदार्थ का क्या महत्व है इसके बारे में आपको बताना होता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपने इन सभी प्रश्नों को अपने प्यारे से कॉपी में
अरे बच्चों, हम लोग एक लाख सब्सक्राइबर के करीब पहुँच चुके हैं, ठीक है। जैसे ही एक लाख सब्सक्राइबर पार हो जाता है, जैसे ही एक लाख सब्सक्राइबर पार हो जाता है इस चैनल के माध्यम से आपको सभी ऑनर्स पेपर तथा सब्सिडरी पेपर के अलग अलग प्रोफेसरों के द्वारा बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा दी जाएंगी डिजिटल बोर्ड पर, और सारे के सारे कंटेंट भी आपको बिल्कुल निःशुल्क दिए जाएंगे, जिसके एक भी रुपये नहीं लिए जाएंगे। तो हमारे द्वारा, हमारे टीम के द्वारा आप लोगों के लिए इतना सारा मदद किया जाएगा, हमारे द्वारा इतना सारा मेहनत किया जा रहा है आप लोगों के लिए। तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है, दायित्व बनता है, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। हम आप लोगों से एक रुपये नहीं लिए थे और ना ही भविष्य में एक रुपये लेंगे, बट आप लोगों को क्या करना है प्यारे बच्चों, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करवाना है, क्योंकि हमारी जितनी बड़ी टीम होगी, जितने बड़े मेंबर्स होंगे, उतने हम लोगों के द्वारा एनर्जी के साथ वर्क किया जाएगा, ठीक है। और इस सभी प्रश्नों का उत्तर भी मैं आप लोगों को बिल्कुल फ्री फ्री में दे रहा हूँ पीडीएफ के रूप में। तो इतना कौन करता है अभी के समय में, बट हम आप लोगों के लिए इतना सारा वर्क करते आ रहे हैं और मेहनत करते आ रहे हैं। तो आप लोगों को भी कुछ ना कुछ हमारे लिए करना होगा। उसके लिए बस आपको छोटा सा काम करना है। सभी के घर में कम से कम चार पांच फ़ोन एंड्रॉयड वाले अवश्य होंगे। सभी फ़ोन से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने दोस्तों के फ़ोन से भी चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जितने भी फ़ोन है सबसे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। ये कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए गुरु दक्षिणा है, ठीक है। गुरु दक्षिणा के रूप में आप मेरे को सब्सक्राइबर दोगे और ये होमवर्क रहा सभी के लिए, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब कराओगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है प्यारे दोस्तों, दूध और दूध से बने पदार्थों के पोषक महत्व का वर्णन करें, ठीक है। दूध और दूध से बने पदार्थ के पोषक का यहाँ पर आपको वर्णन करना है, महत्व का, जो कि वीवीआई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, विभिन्न दालों, फलों, सब्जियों, गेहूं, चावल एवं फलों के पोषक मूल्य एवं भोजन में इनका क्या महत्व है, इसके बारे में बताएं, जो कि वीवीआई है, बोले तो very very important. Question number twenty one है प्यारे बच्चों, यहाँ पर देख पा रहे हो, मांस, मछली और अंडा के पोषक महत्व का वर्णन करें। मांस, मछली और अंडा के पोषक महत्व क्या क्या है, इसके बारे में आपको यहाँ पर वर्णन करने के लिए कहा जा रहा है। अथवा मैं पूछा जा रहा है आपसे, मांस द्वारा उपलब्ध कराए जाने वाले पोषक तत्वों की विवेचना करिए। मांस द्वारा उपलब्ध कराए, यानी कि आप चिकन खाते हो, मटन खाते हो, उससे कौन कौन से पोषक तत्व आते हैं हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं, इसके बारे में आपको यहाँ पर व्याख्या करना है। भोजन परीक्षण की आवश्यकता, उद्देश्य, लाभ एवं विधियों का वर्णन करें। आप में से कुछ लड़कियां ऐसी भी हैं जो कि वो पूर्ण रूप से नॉनवेज है और जो कि पूर्ण रूप से वेज हैं, ठीक है। तो यहाँ पर नॉनवेज और वेज, आप मान के चलो नॉनवेज हो, ठीक है, तो आपको ये मालूम होना चाहिए यार मैं जो ये मीट खा, मांस खा रहा हूँ, मटन खा रहा हूँ, चिकन खा रहा हूँ, इससे कौन कौन से आवश्यक तत्व हमारे शरीर में प्रवेश कर रहे हैं, इसके बारे में आपको जाननी चाहिए। जब आप कहीं जाओगे तो कम से कम बता पाओगे, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देख सकते हैं आप सभी यहाँ पर, मांस द्वारा उपलब्ध कराए जाने वाले पोषक तत्व आपने लिख लिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू लिखिए, भोजन परीक्षण की आवश्यकता, उद्देश्य, लाभ एवं विधियों का वर्णन करें, ठीक है। भोजन परीक्षण की आवश्यकता और उद्देश्य क्या है, इनके लाभ क्या है, इनके कौन कौन सी विधि है, इसके बारे में आपको बताना है, जो कि वी वी आई है, बोले तो very very important. Question number twenty three है, भोजन विषाक्तता के कारक कौन कौन से हैं, बैक्टीरियल जनित भोजन की विषाक्तता लिखे, ठीक है। भोजन विषाक्तता की जब बात आती है तो आप लोग को फास्ट फूड नहीं खाने चाहिए, खास करके मार्केट में। मार्केट में जैसे कि पिज्ज़ा, बर्गर वगैरह वगैरह जो भी है, एसेट्रा एसेट्रा, मैं उतना नाम नहीं लेना चाहता, बस सिंपली बता दूं फास्ट फूड, नहीं तो दिल में ठेस पहुंचेगा आप सभी को।
जितने भी फास्ट फूड में आपको पल भर के लिए अच्छा लगेंगे, बट बाद में ना आपके शरीर में ये काफ़ी ज़्यादा जहर फैला देंगे। कभी-कभी आपके स्टोमक में पेन होंगी और आप आ, मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ शरीर में होते रहता है इसके इसके सेवन के बाद, क्योंकि इसमें बैक्टीरियल जनित भोजन विषाक्तता होती है, जिसके बारे में आपको यहाँ पर लिखना होता है। इसका उत्तर मैंने काफ़ी अच्छे ढंग से दिया हुआ है। जब आप पढ़ोगे तो आपको पढ़ने मात्र से ही याद हो जाएंगे, आपको जो है ज़्यादा रटने की आवश्यकता नहीं है। अथवा में पूछा गया जीवाणु भोजन यानी कि विषाक्तता कैसे होती है। फास्ट फूड बोले तो जीवाणु भोजन है। इसके प्रभावों तथा रोकथाम के उपाय बताएं। इसके प्रभाव तथा रोकथाम का सबसे बड़ा उपाय यही है कि आप खाना बंद कर दो, ठीक है। परंतु आप आंसर में ये बात मत लिखना कि हम खाना बंद कर देंगे तो ये रोकथाम के उपाय हो गए, बट ये बात आपको नहीं लिखनी है। आपको जो है ना यहाँ पे काफ़ी अच्छे ढंग से लिखना है, मैं बताऊंगा कैसे लिखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है आपका, भोजन को नष्ट करने में कौन कौन अनुजीव सक्रिय भाग लेते हैं, ठीक है। भोजन को कोई कौन, जैसे कि मान के चलो आप खा, आपने खाना बनाया, उस खाना को एक से दो दिन छोड़ दो यूं ही तो वो नष्ट होने लगते हैं। तो ये नष्ट क्यों होते हैं पता है आपको? उसमें कौन कौन से अनुजीव सक्रिय हो जाते हैं क्या आपको पता है? बिल्कुल नहीं, तो इसके बारे में बताऊंगा जल्दी से इन प्रश्नों को लिए। अथवा में दिया गया भोज्य पदार्थों के खराब होने के कारण को वर्णन करें। कोई भी खाना जब खराब हो जाता है क्यों हो जाता है, इसके कौन कौन से कारण होते हैं, इसके बारे में आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपका भोज्य पदार्थ को नष्ट होने की प्रक्रिया का वर्णन करें, ठीक है। भोज्य पदार्थ का कैसे नष्ट होता है वो प्रक्रिया आपको यहाँ पर बताना है। भोजन की बर्बादी पर एक लेख लिखे, ठीक है। तो कहा जाए तो आमतौर पर भोजन की बर्बादी, यार उनसे पूछो जिसको एक रोटी भी नसीब नहीं होती, तो भोजन की बर्बादी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, ठीक है। अब्राहम लिंकन का नाम सुने हो, सुना होगा आपने, जब वो खाने के लिए बैठते थे तो वो एक सिरिंज ले लेते थे, ठीक है। सिरिंज आप समझ रहे हो ना, जिससे इंजेक्शन दी जाती है। खाने के दौरान एक भी अन्न, एक भी दाना थाली से बाहर छिटक गया, ठीक है, ये थाली है, ये एक भी दाना इधर उधर छिटक गया, तो वो क्या करते थे, वो इंजेक्शन से आ, वो सिरिंज से इस दानों को चुभो देते थे, ठीक है। दाना जो है इसमें चुभ चुभ जाता था। इसके बाद उसको क्या करते थे, एक गिलास में, एक गिलास में उसको डुबो दिया जाता था, फिर साफ होने के तत्पश्चात वो थाली में फिर से उसे रख के खा लेते थे। और समझ सकते हो वो खाना को कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंस इम्पोर्टेंस दिया करते थे, परंतु अभी के समय में आपको इस तरह के इंसान देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये सारे प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आपको इन सभी प्रश्नों को अपने कॉपी में लिख लेना है। वी आई है बोले तो very very important. Question number twenty six देखो, भोजन पकाने से प्रोटीन और विटामिन पर क्या क्या परिवर्तन आते हैं। जब भोजन भोजन आप पकाते हो तो भोजन जैसे कि मान कर कुल चलो कि कोई सब्जी बना रही हो आप, ठीक है, सब्जी बना रही हो, जब सब्जी पका रहे हो आप, बना रही हो, तो उसमें सब्जी में जो प्रोटीन और विटामिन होती हैं उनमें क्या परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं, ये बारे में आपको भी पता होना चाहिए, क्योंकि ये सब कॉमन क्वेश्चन है। प्यारे दोस्तों, आप चलते फिरते रास्ते में भी आपसे कोई ये सवाल कर सकते हैं, ठीक है। पकाने के दौरान विटामिन को सुरक्षित, जैसे मान के चलो कि आपकी शादी हो रही है, लड़के वाले आए, आपसे पूछे यार तुम्हारे यहाँ ऑनर्स पेपर क्या है, आप बोलोगे home science, तो ठीक है home science है बच्चे, अच्छी बात है। आपसे मैं एक सवाल कर रहा हूँ, जब आप सब्जी बना रही हो सब्जी को जब पकाती हो, तैयार करती हो, तो उसमें जो प्रोटीन होती हैं, विटामिन्स होती हैं, उस पर क्या परिवर्तन होता है पकने के दौरान और उस पर क्या असर देखने को मिलता है, तो फिर आप इस स्थिति में क्या जवाब दोगे? ये सवाल कॉमन है यार, कहीं भी पूछ दिया जाता है। पकाने के दौरान विटामिन को सुरक्षित रखने के विभिन्न तरीकों को बताएं, ठीक है। मान के चलो कि आ, हम आ, हरी मिर्च हरी मिर्च को जो है सब्जी में दे दिया। सभी को पता है कि हरी मिर्च में जो है विटामिन ए होता है, ठीक है, विटामिन ए होता है। सब्जी बनाने के दौरान हरी मिर्च में जो विटामिन ए है, विटामिन ए को हम चाहते हैं कि सुरक्षित रखें, विटामिन ए को नष्ट ना करें, तो हम किस हिसाब से सब्जी को तैयार करेंगे ताकि विटामिन ए में कोई कमी ना हो, कोई परिवर्तन देखने को ना मिले। तो ये जानकारी आपको होनी चाहिए दोस्तों। भोजन पकाते समय पौष्टिक तत्वों का संरक्षण आप कैसे करेंगे? आपसे मैं एक सवाल करता हूं कि भोजन जब आप पकाती हैं तो पौष्टिक तत्वों का संरक्षण कैसे कर सकती हैं? इन सभी प्रश्नों का उत्तर काफ़ी अच्छे ढंग से प्रोफेसर के द्वारा तैयार किए गए हैं, आपको देखने मात्र से ही याद हो जाएंगे। जब आप कहीं भी जाओगे तो आपको कॉन्फिडेंस अंदर से रहेगा कि यार मैं बहुत कुछ जान रहा हूँ, हमारे अंदर ज्ञान का प्रचुर मात्रा में है home science से संबंधित। तो इसके बाद आप लोगों से कुछ टिप्पणियां लिखने के लिए कहा जा रहा है, जो कि वीवीआई या कुपोषण पे लिखने के लिए कहा जाएगा, जो कि हमारे भारत में कुपोषण के शिकार बहुत सारे बच्चे भी होते हैं। पेय पदार्थ, पेय पदार्थ काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, गर्मी आते ही हम लोग कुछ से कुछ पीने लगते हैं। विटामिन ए फोर के ए के बारे में लिखने के लिए कहा जा सकता है, जल संतुलन, भोजन के कार्य। तो ये सारे प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इन सभी प्रश्नों का उत्तर जो है काफ़ी अच्छे ढंग से तैयार कर लिए गए हैं प्यारे बच्चों। इन सभी प्रश्नों का उत्तर काफ़ी अच्छे ढंग से आप प्रश्न नहीं लिख पाए तो वीडियो को बैक करके इन सभी प्रश्नों को लिख लेना, फिर आंसर पीडीएफ, आंसर का पीडीएफ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.